जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आपसे बता दें बिहार लोक सेवा आयोग यानी बिहार लोक सेवा आयोग bpsc के द्वारा पंद्रह नेहरू पथ बेली रोड पटना आवश्यक सूचना है। जो भी अभ्यर्थी bpsc की तैयारी करते हैं उनके लिए यदि आप इस विज्ञापन को ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो विज्ञापन संख्या तेईस दो हज़ार तेईस के अंतर्गत बत्तीसवीं बिहार न्यायिक सेवा प्रतियोगी परीक्षा के अभ्यर्थी को सूचित किया जाता है कि विज्ञापन में निहित शर्तों के आलोक में और निहित यानी कि अभ्यर्थियों की सूचित के कारण एवं एक से अधिक ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थी के मर्ज की सूची आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आपसे बता दें, सबसे पहले कोई भी सूचना और 100% ऑथेंटिक तथा प्रमाणित आपको Exam Tour के माध्यम से दिया जाता है, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और लोगों में शेयर कर दें। यहाँ पे देखेंगे जो भी अभ्यर्थी बत्तीसवीं बिहार न्यायिक सेवा अभ्यर्थी हैं उनके लिए अगर आप एक से ज़्यादा फॉर्म को अप्लाई किए हैं तो आपका मर्जिंग का एक अलग से कर दिया गया है, या आप कोई अगर योग्यता उसमें गलत भरे हैं तो उसके लिए भी आपका लिस्ट दिया गया है, आप उस लिस्ट में जाकर अपना नाम देख लें। यदि आपका नाम है तो फिर आगे की प्रक्रिया से आपको गुजरना होगा। आयोग के वेबसाइट पर उपलब्ध है। अनहित अभ्यर्थियों को अपने अनर्हता पर यदि कोई आपत्ति हो, यदि आप मान लीजिए इन एलिजिबल आपको घोषित कर दिया गया है, यदि लग रहा है कि आपके पास सब कुछ है तो आप फिर से दावा कर सकते हैं। वे अपनी अभ्यर्थी के संबंध में आवेदन साक्ष्य यानी कोई भी आपके पास प्रमाण पत्र होंगे और हतो हस्ताक्षरित कहने का अर्थ हुआ कि उस पर सेल्फ अटेस्टेड पदनाम से केवल आयोग के ईमेल आईडी यानी आपको भेजना होगा। bpsc पर ईमेल आईडी यहाँ देखेंगे bpsc Patna Bihar at the rate N I C dot I N पर भेज देंगे के माध्यम से तेईस पाँच दो हज़ार तेईस तक आयोग कार्यालय भेज सकते हैं। अंतिम तिथि के बाद प्राप्त आवेदन पर अविचारणीय यानी कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो आपको यदि लग रहा है कि आपका उस सूची में नाम है, वो अभी सूची हम Exam Tour के टेलीग्राम में डाल दिए हैं, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो आप तेईस पाँच तक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन में क्या करना है, आपके पास जो भी प्रूफ है उस प्रूफ को आप लगा सकते हैं और ईमेल आईडी पर आयोग के डाल सकते हैं। और लेकिन अंतिम तिथि से बाद यदि आप डालते हैं तो आपको अयोग्य माना जाएगा। अंतिम तिथि के बाद कोई विचार नहीं किया जाएगा। अभी देख सकते हैं सोलह पाँच दो हज़ार तेईस का ये सूचना है। यहाँ पे देखिएगा, कई एक बार देखा गया है, खासकर फिर अभी भी देख सकते हैं सोलह पाँच लिखा गया है लेकिन 2022 लिखा गया है। ये थोड़ा सा कोई बात नहीं है। बिहार लोक सेवा आयोग परीक्षा नियंत्रण पटना के द्वारा ये सूचना है और ऑफिशियल साइट पर आप देख सकते हैं। यदि बार बार ऑफिशियल साइट नहीं देखना चाहते हैं तो Exam Tour को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, उसमें आपको मदद मिलेगी। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।